उत्तर प्रदेश शासन ने एसजीएसटी के करदाताओं को तोहफा दिया है। विभाग में जिस किसी भी व्यापारी का केस चल रहा है, उस पर ब्याज और पेनल्टी लगी है। ऐसे व्यापारियों के लिए अर्थदंड और ब्याज माफी की योजना शुरू की गई है। इसकी जानकारी विभाग के ग्रेड वन कमिश्नर राकेश कुमार श्रीवास्तव ने दी है।
पहले सीजीएसटी, फिर आयकर विभाग और अब एसजीएसटी विभाग में भी सरकार ने अपने विवादित करदाताओं की सहूलियत के लिए अर्थदंड और ब्याज माफी की योजना की शुरुआत कर दी है। अलग अलग कैटेगरी में विवादित करदाताओं को ब्याज और अर्थदंड में छूट दी जा रही है। ऐसे में व्यापारियों को मूलधन जमा करना है। इसकी जानकारी ग्रेड वन कमिश्नर राकेश कुमार श्रीवास्तव ने दी।
हाँ, हमारे प्रदेश में करीब तीन लाख तेईस हज़ार चार सौ उनतालीस व्यापारी हमारे यहाँ ऐसे हैं जो बाकीदार हैं और बाकीदार हैं, है ना, जिन पर करीब तेईस हज़ार चार सौ सत्तावन करोड़ का उन पर बकाया है। तो उनको, उनसे ये वसूलने के लिए, इस बात के लिए कि उनको ऐसी सुविधा दिया जाए, ऐसा आकर्षण उनको दिया जाए, तो ये व्यवस्था किया गया है कि अगर वो मूल धनराशि जमा करते हैं और उस पर उनका जो ब्याज बनता है तो ब्याज को सर्टेन कैटेगरी का उन्होंने रखा है कि जैसे अगर ये दस लाख रुपए तक की उन पर बकाया है मूल की, तो उस पर पचहत्तर परसेंट उनका ब्याज माफ़ कर दिया जाएगा और दस लाख से एक करोड़ का अगर बकाया है तो पचास परसेंट उनका ब्याज माफ़ कर दिया जाएगा और एक करोड़ से पाँच करोड़ तक बीस परसेंट की ब्याज माफ़ी है और पाँच करोड़ से अधिक दस परसेंट की ब्याज माफ़ी का किया गया है।
स्कीम में 10 लाख रुपए तक के विवादित व्यापारियों के केस में 75 प्रतिशत तक की ब्याज माफ है। इसमें 25 प्रतिशत केवल ब्याज की देय होगी, जबकि 10 लाख से अधिक एक करोड़ तक 50 प्रतिशत ब्याज देय होगी। यानी कि इस केस में 50 प्रतिशत तक की छूट है। एक करोड़ से पाँच करोड़ तक 20 प्रतिशत ब्याज माफ होगा, जबकि 80 प्रतिशत देना होगा। 50 करोड़ से अधिक में 10 प्रतिशत ब्याज देय होगी।
और पेनाल्टी जो भी उनको ये धनराशि न जमा करने के लिए पेनाल्टी लगाई गई है वो हंड्रेड परसेंट माफ़ कर दिया गया है, यानी अर्थदंड कोई भी नहीं लगाया जाएगा। ब्याज उनको थोड़े थोड़े अंश के आधार पर उनका ब्याज की माफ़ी की जाएगी। और इसके अलावा उसमें एक सुविधा ये भी रखी गई है कि ये जो बकाया यदि अगर वो इकतीस मार्च तक जमा कर देते हैं तो पाँच परसेंट का अतिरिक्त उनको ब्याज की छूट, माफ़ी की का उनको छूट दी जाएगी।
ये कब तक चलेगी स्कीम सर?
ये योजना तीन अब माह की अवधि के लिए आई है, तो ये अट्ठाईस फरवरी को ये योजना आई है, तो मार्च, अप्रैल, मई, मई तक ये योजना रहेगी।
इस योजना के तहत 31 मार्च 2020 तक मूल धनराशि एवं ब्याज को एक मुश्त जमा करने पर स्कीम के अनुसार उसे 5 प्रतिशत तक की अतिरिक्त छूट मिल जाएगी। योजना में मूल धनराशि एवं ब्याज का न्यूनतम 25 प्रतिशत एक मुश्त जमा करने पर जमा की जाने वाली धनराशि को योजना अवधि के अंतर्गत किश्तों में जमा करने की अनुमति प्रदान की जाएगी। योजना में किश्त का विकल्प स्वीकार करने के पश्चात विकल्प में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा। sea news के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।